Personal Budgeting का मतलब क्या है? Personal Budgeting का मतलब धन का नियोजन, जो मासिक या तिमाही हो सकता है। मतलब ऐसा एक फाइनेंस प्लान जहां पर्सनल इनकम मतलब व्यक्तिगत आय का नियोजन किया जा सकता है। इस नियोजन से कुल खर्च, बचत और कर्जे का भुगतान कैसे किया जा सकता है, इसका निर्णय लिया जाता है। लेकिन पहले ही लिया हुआ पैसा और ऋण, इसके बारे में सोचकर ये योजना तैयार करना जरूरी होता है। जैसा कि नौकरी ये आय का जरिया है, तो बिल, किराया, ये सब खर्चे मतलब एक्सपेंसेस हैं। कई बार हम लोगों से सुनते हैं कि फाइनेंस के बारे में मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता या फिर मैं बचत नहीं कर पाता, मैं सारे पैसे माँ और पापा के पास दे देता हूँ, वो दोनों उसका क्या करते हैं मुझे नहीं पता। उम्र के 18वें साल से हम बालिग कहलाते हैं, मतलब कि हमारे जीवन से संबंधित सभी निर्णय हम खुद लेने में सक्षम होते हैं। तब हमारी आर्थिक स्थिति को संभालना और उसके बारे में ध्यान से पूरी जानकारी हासिल करना, उसके मुताबिक निर्णय लेना, ये भी एक व्यक्तिगत जिम्मेदारी है। Personal Budgeting ये एक कौशल है। इसका मतलब रोजमर्रा के खर्चों में कटौती करना नहीं होता। ये कौशल इंसान को आर्थिक रूप से स्वतंत्र होने में मदद करता है और भविष्य के कुछ ध्येय और उद्देश्यों की पूर्ति में मदद करता है। मुश्किलों की घड़ी में ये प्लानिंग ही मदद करती है। इसलिए इसकी तरफ नकारात्मक दृष्टि से देखने के बजाय हमारा आर्थिक उद्देश्य पूरा करने वाले साधन के तौर पर उसे देखना चाहिए। Personal Budgeting करने के लिए कुछ निश्चित तरीके हैं और उसके लिए कुछ टिप्स और संदर्भ भी उपलब्ध हैं। उसी में से कुछ हम आगे देखते हैं। एक, आज कितने पैसे उपलब्ध हैं उसके बारे में सोचिए। It's never too late. उम्र के किसी भी पड़ाव पर Personal Budgeting शुरू कर रहे हो तो कभी ये मत सोचना कि अब समय निकल चुका है। शुरुआत करते वक्त आपके पास कितनी बचत बाकी है वो देखो। खुद की बचत और बचत खाता, उपलब्ध होने वाले कुल निवेश के साथ मेल, उसमें कुल कितनी राशि उपलब्ध है, उस पर कितना ब्याज मिलता है और उससे कितना खर्चा निकलता है, इसकी एक तालिका बनाओ।
इससे भविष्य में आपको कब और कितनी राशि खुद के लिए उपलब्ध हो सकती है, इसके बारे में पता चलता है। दो, व्यक्तिगत मासिक आय। नौकरी पेशा लोगों को उनकी मासिक आय पता होती है, इसलिए उनके लिए Personal Budgeting करना मुश्किल नहीं होता। लेकिन व्यापार या पेशेवर लोगों की मासिक आय कभी कम तो कभी ज्यादा होती है। इसके साथ ही फ्रीलांस करने वाले लोगों की, जैसे कि फोटोग्राफर, नृत्यांगना, पत्रकार, अभिनेता, इनकी मासिक आय भी हर महीने एक समान नहीं होती। ऐसे वक्त में पिछले छह महीने की आय की औसत निकालकर उसे ग्राह्य माना जाए। भविष्य में आप कितनी भी बड़ी रकम आय के तौर पर कमाओ, लेकिन अब के लिए पिछले छह महीने की ये औसत रकम ही ग्राह्य मानिए। तीन, भुगतान कितना करना है वो देखो। मासिक आय लिखने के बाद हर महीने कर्जा चुकाने के लिए कितनी राशि का भुगतान करना है, इस पर गौर करना जरूरी है। यहाँ कर्जा चुकाने की कुल राशि अपेक्षित है, जैसे कि व्यक्तिगत कर्जा, वाहन कर्जा, गृह कर्जा, क्रेडिट कार्ड पेमेंट इत्यादि। इससे मासिक आय से कुल कितनी राशि कम होगी, ये समझना आसान होता है। चार, कुल राशि का हिसाब करो। मासिक आय और कितनी राशि कर्जा चुकाने में खर्च होगी, ये पता चलने पर एक राशि आपको मिल जाएगी। इसको नेट अवेलेबल फंड कहा जाता है। मासिक आय से कुल कर्जे के मासिक किश्त को कम करने पर नेट अवेलेबल फंड की संख्या हमें मिलती है। ये संख्या निराशाजनक लगे भी तो आपको इससे निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं है। एक बात ध्यान में रखो कि Personal Budgeting का आपका फैसला बिल्कुल सही है और ये पड़ाव उसी का एक हिस्सा है। पाँच, औसत मासिक आय निकालो। इसके पहले के चार पड़ाव पार करने के बाद अब आपके पास जो मासिक आय की संख्या है, उससे आपका मासिक खर्च होने वाला है, जैसे कि घर का खर्च, इलेक्ट्रिसिटी बिल, फोन और इंटरनेट बिल, यातायात का खर्च, मनोरंजन, होटल में खाना, सिनेमा देखना या छुट्टी पर कहीं बाहर जाना, परिवार के कुछ समारोह और उनके लिए उपहार खरीदना इत्यादि। और इसी के साथ बीमारी में होने वाला खर्च वगैरह वगैरह। इसमें घर के खर्च और बिल, यातायात, पेट्रोल, ये खर्च बिल्कुल शाश्वत और निश्चित ही हैं।
लेकिन मनोरंजन, रिश्तेदारों से मेल मिलाप, परिवार के समारोह, बीमारियाँ, ये खर्च बदलने वाले खर्च हैं, ये बात ध्यान में रखें। सबसे जरूरी बात ये है कि इस धन में से ही एक निश्चित राशि आपको बचत करनी है। इसे नजरअंदाज ना करें। बचत ये खर्चा नहीं है, फिर भी कर्जे चुकाने के बाद बचत करना ये सबसे अहम काम है। छह, शेष राशि की जाँच कर लो। जैसे कि पहले बताया गया है, एक बार आपको सारी जानकारी मिल जाए तो आपके पास कितनी राशि बाकी है उसका अंदाजा मिल जाएगा। ये सब जानकारी डायरी या कंप्यूटर पर नोट कर सकते हैं। शेष राशि को मद्देनजर रखते हुए अगर कोई अनावश्यक खर्चे हो तो वो टाल सकते हैं। इसमें कर्जे की किश्त बदली नहीं जा सकती, लेकिन घर के कुछ खर्चों में बचत की जा सकती है और अन्य संभाव्य खर्चे कम कर सकते हैं। जैसे कि जिस महीने में शेष राशि कम हो, उस महीने होटल में खाना खाना या सिनेमा देखना टाल सकते हैं। इसी तरह अगर आने वाले कुछ महीनों में परिवार में कुछ समारोह होने वाला हो और उस पर आपको कुछ खर्च करना जरूरी हो या कुछ महीनों बाद आपको छुट्टियों में कहीं घूमने जाना हो, तो उसके लिए अभी के कुछ अनावश्यक खर्चों पर लगाम कस दे तो आप कुछ बचत कर सकते हैं। सात, हर महीने ये Personal Budgeting की जाँच करो। Personal Budgeting की आदत डाल दो। एक महीने में किया और अगले महीने नहीं, या कुछ महीने किया और आगे किया ही नहीं, ऐसा बिल्कुल ना करो। हर महीने Personal Budgeting की जाँच करो और उसके मुताबिक कहाँ बदलाव करने हैं, क्या बदलाव करने हैं, इसके बारे में गौर से सोचो। अनुशासन से रहो, बचत की आदत डाल दो। अनावश्यक खर्चे कैसे टाले जा सकते हैं इसके बारे में सोचो। संभाव्य खर्चों के लिए तैयार रहो। किसी महीने में अनपेक्षित रूप से कोई खर्चा बढ़ जाए तो बिना निराश हुए उसके अगले महीने में उसकी भरपाई करने के लिए क्या किया जा सकता है इसके बारे में सोचो और उसे अमल में लाओ। हमने पहले ही देखा है, जैसे कि शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा रखना ये व्यक्तिगत जिम्मेदारी है, वैसे ही आर्थिक स्वास्थ्य अच्छा रखना भी व्यक्तिगत जिम्मेदारी है। ये जिम्मेदारी अच्छे से निभाने का प्रयास करें।